हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हम हिमाचल प्रदेश में जो आशा वर्कर भर्ती पे स्टे लगा है उसके बारे में कुछ बात बातचीत करने या उसके बारे में कुछ सूचना लेकर आपके लिए आ गए हैं। इस भर्ती से संबंधित हम अगर पहले से इसे भर्ती को देखें तो ये इसमें कब से इसमें केस फाइल हो चुका है, तो आप देखेंगे कि अट्ठाईस बारह दो हज़ार बाईस को इसमें केस फाइल हो चुका था। तो आपको ये पता होना चाहिए कि इसमें केस फाइल हो क्यों हुआ है और किसके द्वारा ये किया गया है। तो आप देखेंगे कि ये जो केस फाइल किया गया है ये किया गया है रीनन कुमारी, जो कि डोडरा क्वार शिमला से है। इन्होंने ये केस गवर्नमेंट के खिलाफ़ किया है कि यानी कि ये केस इसलिए किया गया है कि लास्ट 2022 में जयराम सरकार के टाइम में भी आशा वर्कर की लगभग 800 पोस्टें के ऊपर भर्ती निकली थी और उस टाइम भी लगभग सभी प्रोसेस कंप्लीट हो चुका था, बस रिज़ल्ट फाइनल रिज़ल्ट आना बाकी था। लेकिन वो आचार संहिता के फेर में उस टाइम भर्ती फंस गई थी और जब न्यू गवर्नमेंट कांग्रेस सरकार की आई तो उन्होंने पुरानी भर्ती को कैंसिल कर दिया, विड्रॉ कर लिया और नए सिरे से वो भर्ती निकाल ली। तो इसमें इसी पक्ष के कारण इसीलिए इसमें रीनन कुमारी ने ये केस किया है कि पुराना रिज़ल्ट क्यों कैंसिल किया गया है, इस रिगार्डिंग इसमें ये केस फाइल हुआ है। इसमें लगभग दो हायरिंग तो हो चुकी है, हेयरिंग हो चुकी है, जिसमें आपको पता है कि एक अभी 12 जुलाई को होनी थी लेकिन वो 12 को नहीं हो पाई, तो 13 को इसकी रखी गई थी। तो 13 को भी अभी जो डिसीज़न हुआ है उसको हाई कोर्ट की वेबसाइट पर अपडेट नहीं किया गया है, कोई अगली डेट नहीं दी गई है। तो जल्द ही आपको इस बारे में भी पता लग जाएगा कि इसमें क्या होने जा रहा है। तो ऐसा सुनने में आ रहा है कि सरकार द्वारा इसमें अभी अपना जवाब हाई कोर्ट में दायर नहीं किया गया है कि सरकार ने ये पुरानी भर्ती क्यों कैंसिल की। जब तक सरकार को हाई कोर्ट में अपना जवाब दायर नहीं करती है तो इस भर्ती पर कुछ कहना मुश्किल है। तो कईयों को ऐसा, कईयों को ऐसा भी लग रहा होगा कि क्या भर्ती का कैंसिल हो जाएगी या पुराना रिज़ल्ट रिवाइज़ होगा, तो ये कहना तो अभी मुश्किल है। इसमें जो कोर्ट फैसला सुनाएगा वही इसमें सरकार को मानना पड़ेगा, मानना पड़ेगा। तो आप देख पा रहे होंगे कि कई लोग इसका बेसब्री से इंतज़ार कर रहे होंगे कि हिमाचल में लगभग सभी भर्तियों का प्रोसेस इस टाइम पर रुक चुका है। कोई भी भर्ती आपको इस टाइम नहीं देखने को मिल रही है किसी भी एजेंसी के थ्रू। तो इसमें सरकार को चाहिए कि जल्दी से जल्दी अपना जवाब दायर करे और बेरोज़गारों को जल्दी से जल्दी इसमें अपॉइंटमेंट दे। तो यही उम्मीद करते हैं कि गवर्नमेंट जल्दी इसमें जवाब दायर करेगी और लगभग सितंबर तक आपको ये आशा वर्कर का रिज़ल्ट देखने को मिल सकता है। अगर इसमें जल्दी जवाब दायर हो जाता है तो जल्दी ही आपको आशा वर्कर के भर्ती के ऊपर अपॉइंटमेंट देखने को मिल जाएगी। तो आज ये जानकारी लेकर हम आपको आ गए थे। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा हो तो आप इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हो। धन्यवाद।